Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा, आपका स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल SKM study पर। और यहां पे Class 12th Biology का बहुत ही महत्वपूर्ण हेडिंग लेके आए हैं, DNA fingerprinting. जी हाँ, ये DNA fingerprinting kya hai आखिरकार, ये पूछ लेता है। साथ ही साथ इसके क्या-क्या उपयोग होते हैं DNA fingerprinting का, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है Class 12th Biology exam के लिए ओरिएंटेड है, ठीक है, NCERT का, तो इसको ज़रूर से ज़रूर आप लोग याद कर लीजिएगा। तो सबसे पहले जानते हैं कि DNA fingerprinting है क्या। तो किसी मनुष्य के शरीर की प्रत्येक कोशिका के केंद्रक में उपस्थित डीएनए पर नाइट्रोजनी क्षारकों का एक निश्चित क्रम होता है, जिसे DNA fingerprinting कहते हैं। तो याद रखना, DNA fingerprinting क्या होता है, किसी मनुष्य के शरीर की, मनुष्य के जो शरीर की प्रत्येक कोशिका के केंद्रक में जितनी भी कोशिकाएं होती है, क्योंकि जो मनुष्य की बॉडी बनी होती है सेल के द्वारा ही बनी होती है, कोशिका के द्वारा ही बनी होती है, उसके केंद्रक पर, उसके केंद्रक में उपस्थित डीएनए पर जो डीएनए होता है, नाइट्रोजनी क्षारकों का एक निश्चित क्रम उपस्थित होता है। जो उसके नाइट्रोजनी, जो उसके डीएनए होता है उस पर नाइट्रोजनी क्षारकों क्या होता है, एक निश्चित क्रम उपस्थित होता है, और जिसे हम लोग DNA fingerprinting कहते हैं, ठीक है। DNA fingerprinting का उपयोग कहाँ पे किया जाता है, तो पहला तो इसका किया जाता है अपराधी को पहचान करने में, क्योंकि अपराधी कहीं ना कहीं टच करेगा। आप लोग देखते हैं ना, कहीं ना जैसे जो अपराधी होता है वो अगर किसी को मारता है, कहीं पे कोई कांड करता है तो उसको टच करता है, तो जब टच करेगा तो उसका जो फिंगरप्रिंट होगा उसमें आके लग जाएगा, तो उसको पहचानने में। दूसरा, दुर्घटना में मारे व्यक्तियों की पहचान करने में, जो दुर्घटना में मर गए हैं उनके व्यक्ति की पहचान करने भी हम लोग DNA fingerprinting का उपयोग करते हैं। पैतृकता का निर्धारण करने में भी DNA fingerprinting का उपयोग किया जाता है, और साथ ही साथ किसी प्रजाति को पहचान करने में DNA fingerprinting का उपयोग करते हैं। तो DNA fingerprinting का यहाँ तक उपयोग करते हैं, पहला अपराधी को, दुर्घटना मारे गए व्यक्तियों को पैतृकता का निर्धारण करने के लिए और किसी प्रजाति को पहचान करने के लिए DNA fingerprinting का उपयोग किया जाता है। तो इसकी परिभाषा एक बार और याद कर लीजिए, किसी मनुष्य के शरीर की प्रत्येक कोशिका के केंद्रक में उपस्थित डीएनए पर नाइट्रोजनी क्षारकों का एक निश्चित क्रम होता है, उसे DNA fingerprinting कहते हैं, ठीक है। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आपको ऐसी वीडियो चाहिए तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करिए और शेयर जरूर करिए। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद।